सुशांत का प्यार रिया का हथियार, दौलत सुशांत की, ऐश रिया खानदान की। रिया चक्रवर्ती काला जादू करती है, वो डायन है। ऐसे कुछ वाक्य हैं जिनका इस्तेमाल समाचार चैनलों और सोशल मीडिया पर लोगों ने सुशांत की मौत पर रिया चक्रवर्ती को दोषी ठहराने के लिए इस्तेमाल किए थे। उन्हें एक हत्यारी, सोना खोदने वाली, नशे की लत वाली, सामाजिक पर्वतारोही, एक असफल अभिनेत्री जो अपने अमीर और सफल प्रेमी के सहारे जी रही थी, एक चुड़ैल जो जादू टोना और काला जादू करती है जैसे शब्द उन्हें सोशल मीडिया पर कहे गए। रिया चक्रवर्ती समाचार चैनलों और सोशल मीडिया पर लोगों द्वारा उन पर लगाए गए व्यक्तिगत और लैंगिक हमलों का निशाना रही हैं। लेकिन आपको लग रहा होगा कि मैं इस केस के बारे में आप लोगों को क्यों बता रही हूँ, क्योंकि सोशल मीडिया और डिजिटल दुनिया के ज़माने में ऐसे मामले हर रोज़ सामने आते हैं जहां महिलाओं, क्वीर और ट्रांस व्यक्तियों के खिलाफ ऐसी फेक खबरें फैलाई जाती हैं, उन्हें टारगेट किया जाता है, उनके खिलाफ उल्टी सीधी भाषा का इस्तेमाल किया जाता है और इसे हम कहते हैं जेंडर Misinformation. तो चलिए और भी आसान भाषा में समझते हैं कि जेंडर Misinformation किसे कहते हैं। गलत सूचना, दुष्प्रचार भी पुरुषों, महिलाओं और क्वीर ट्रांस व्यक्तियों को अलग-अलग तरीके से लक्षित करता है, खासकर भारत में, जहां इंटरनेट इस्तेमाल करने वालों के बीच लैंगिक असमानता अधिक है। दोस्तों, ये टेक्निकल गपशप हम अपने पार्टनर टेक सखी के साथ मिलकर कर रहे हैं। टेक सखी भारत की पहली हेल्पलाइन है जो महिलाओं, क्वीर और ट्रांस व्यक्तियों को डिजिटल सुरक्षा व इंटरनेट से जुड़े सवालों पर हिंदी, बांग्ला, मराठी और तमिल भाषा में मदद करती है। आप भी टेक सखी को सोमवार से शुक्रवार सुबह नौ बजे से शाम सात बजे तक कभी भी कॉल कर सकते हैं। टेक सखी का नंबर है zero eight zero four five six eight five zero zero one. अगर हम सुशांत और रिया के केस की बात करें तो रिया चक्रवर्ती का मीडिया ट्रायल कुछ ऐसा था जिसमें महिला को राष्ट्रीय मुख्यधारा मीडिया द्वारा भोजपुरी गानों में और राष्ट्रीय टीवी पर वकीलों द्वारा अपराधी और गोल्ड डिगर करार दिया गया है। ट्विटर पर भी रिया चक्रवर्ती के खिलाफ लोगों ने बुरा भला कहा। तो आइए इस मुद्दे को एक और उदाहरण के साथ में समझते हैं। दुरुपयोग के अन्य रूपों की तरह गलत सूचनाओं में भी चुनौतियां हैं। जहां अभिनेत्री स्वरा भास्कर को सबसे अधिक कामुक ट्रोल हमलों का सामना करना पड़ता है, वहीं पत्रकार राना आयुब को एक महिला होने के साथ-साथ मुस्लिम होने के कारण भी निशाना बनाया जाता है। अयूब को बुल्ली बाई ऐप के माध्यम से भी उत्पीड़न का सामना करना पड़ा है, जहां उन्हें और अन्य मुस्लिम महिलाओं को ट्रोल किया गया था और उनकी तस्वीरों की नीलामी की गई थी।
अल्पसंख्यक समुदायों की मुखर महिलाओं को धमकाने के लिए संगठित दुष्प्रचार और लिंगवादी इस्लामोफोबिया, जातिवाद, धार्मिक कट्टरता और भेदभाव के अन्य रूपों के साथ जुड़ता है। जहां सोशल मीडिया महिलाओं को मुद्दे उठाने का एक मंच देता है, वहीं बार बार दुरुपयोग उनकी आज़ादी छीन लेता है। अगर हम बात करें हैदराबाद की, हैदराबाद में फर्जी व्हाट्सएप अफवाहों के आधार पर भीड़ ने एक ट्रांस महिला की हत्या कर दी। ये घटना चंद्रायन गुट्टा में हुई, जहां भिक्षा मांग रही एक महिलाओं के समूह पर उन लोगों ने हमला कर दिया। भीड़ का मानना था कि वह महिलाएं बच्चों का अपहरण करती हैं। स्थानीय महिलाओं ने पहले उन महिलाओं से बातचीत की और फिर उन पर हमला बोल दिया, जिसमें कई लोगों को बहुत गंभीर चोटें भी आई थीं। ये घटना झूठी सूचना के गंभीर परिणामों और ऑनलाइन गलत सूचना से भड़की हिंसा के प्रति ट्रांसजेंडर व्यक्तियों की संवेदनशीलता को दर्शाता है। हम सभी सूचनाओं के लिए अपने स्मार्टफोन पर निर्भर हैं। हजारों की तादाद में हम अलग-अलग सूचनाओं से होकर हर रोज़ गुजरते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि फ़ोन पर मिलने वाली हर एक जानकारी एकदम सही ही हो। इन हज़ारों लाखों सूचनाओं की भीड़ में गलत सूचनाओं के मौजूद होने की भी संभावना होती है। ऐसे में ज़रूरी है कि हम और आप इस तरह की वायरल Misinformation को और ख़ासकर महिलाओं, क्वीर और ट्रांस व्यक्तियों के खिलाफ फैलाई जा रही गलत और भ्रामक जानकारी से बचकर रहें। अगर आप इस तरह की गलत जानकारी इंटरनेट पर देखते हैं तो हमारे पार्टनर टेक सखी तक आप इस जानकारी को पहुंचा सकते हैं। तो आइए अब हम जानते हैं कि जेंडर Misinformation से कैसे बचें और इसे फैलने से कैसे रोकें। हमेशा खबरों और जानकारियों को दूसरे ट्रस्टेड सोर्स से चेक कर लेना चाहिए। हमेशा शेयर करने से पहले दो बार सोचिए, खासकर वो जानकारी जब किसी सेंसिटिव मुद्दे पर हो, और अपने जानने वालों को सही वक्त पर अलर्ट करो। अगर आपको ऐसे लिंक्स सोशल मीडिया पर दिखें तो आप तुरंत उसकी रिपोर्ट करें ताकि उसे आगे फैलने से रोका जा सके। मैं खुद से सवाल करती हूँ कि क्या मेरा नज़रिया और मेरा विश्वास मेरे फैसले पर असर डाल रहा है। जेंडर पर आधारित हमारी धारणा और विचार हमारे निर्णय बदल देते हैं, जिसका बुरा असर किसी और पर भी हो सकता है, इसलिए ऐसा ना होने दें। तो दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे अगले एपिसोड में किसी नई टेक्निकल गपशप के साथ में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।
ऐसे और भी टेक्निकल गपशप देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोज़ को होम पेज पर देखने के लिए इस वीडियो को लाइक भी करें।